जय हिंद साथियों, welcome to crazy GK trick. मैं हूं raja gupta और मैं आप सभी को Weekly Current Affairs पढ़ाने आया हूं। आज हम 28 नवंबर से लेकर 4 दिसंबर के इंपॉर्टेंट Weekly Current Affairs को कवर करेंगे, जो कि भारत के सभी एग्जाम्स के लिए जरूरी है। दोस्तों, इस सेशन की खास बात यह रहेगी कि केवल 25 से 30 मिनट में यहाँ पर पूरे हफ्ते का मैं टेस्ट लूंगा और आपका रिवीजन कराऊंगा। 60 क्वेश्चन एकदम बुलेट की तरह आएंगे, आप तैयार रहिए। आपको अपने साथ कॉपी पेन लेकर के बैठना है और हर एक प्रश्न को सुनते हुए उत्तर देना है। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों, अगर आपने ये मन में ठान लिया है कि आप कर सकते हैं, तो इसमें मैं आपको बता दूं, आपकी आधी जीत तो हो गई। बस आपने ठान लिया तो मतलब वो काम हो ही जाएगा। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। चलिए दोस्तों, आइए देखते हैं सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति गणतंत्र दिवस समारोह 2023 में मुख्य अतिथि होंगे? तो ये इजिप्ट के इजिप्ट के राष्ट्रपति ये क्या होंगे? गणतंत्र दिवस समारोह जो कि अगले वर्ष होने वाला है जनवरी में, मुख्य अतिथि होंगे। देखिए इनका नाम क्या है अगर आपसे पूछा जाए तो इनका नाम है अब्दुल फतेह अल सीसी। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय ओलंपिक संघ, जिसे हम बोलते हैं आईओए, इसकी पहली महिला अध्यक्ष हाल ही में कौन बनी है? Who has become the first women president of Indian Olympic Association? तो ये बनी है पीटी उषा। क्या नाम है इनका? पीटी उषा। पीटी उषा को उड़न परी कहा जाता है और ये निर्विरोध भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। अगला प्रश्न ये रहा, हाल ही में विदेश सचिव, इनका नाम है विनय मोहन क्वात्रा, इनका कार्यकाल किस वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो इनका कार्यकाल 2024 तक बढ़ा दिया गया है। 2024 तक इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। देखिए इनके पहले हर्षवर्धन हर्षवर्धन श्रृंगला कौन थे? विदेश सचिव थे। उनके रिटायर होने के बाद विनय मोहन क्वात्रा भारत के थर्टी फोर्थ विदेश सचिव बने। भारत के विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर। दोस्तों यहाँ पर 2 दिसंबर का रिजल्ट मेरे पास आ गया है और रोहित रोहित जो है यहाँ पर टॉप कर दिए हैं। सेकंड रैंक पर है लोकेश मीना, थर्ड रैंक पर है अजय गौतम, फोर्थ पर है अजय विश्वकर्मा और फिफ्थ पे है अफराज। तो कॉन्ग्रेचुलेशन। और अगर आप लोगों में से किसी की रैंक घट रही है तो कोई चिंता की बात नहीं है, आपको डेली मौका मिलता है बेस्ट परफॉर्म करने का। बेस्ट परफॉर्म तब कर पाओगे जब पूरा सेशन ध्यान से सुनोगे, डेली Current Affairs पढ़ोगे, इसीलिए इन लोगों की रैंक आ रही है। और फिर आपको टेस्ट देना होगा, क्विज देना होगा, कहां पर? हमारे Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर, वहां पर डेली क्विज अपडेट होता है।
इसके अलावा दोस्तों डेली पीडीएफ आपको वहां पर मिल जाएगी, हमारा वीडियो सेक्शन भी आपको वहीं पर मिलेगा। अगला प्रश्न ये रहा, अंतर्राष्ट्रीय लूसोफोन महोत्सव का आयोजन कहां पर किया गया? तो कहां पर किया जाएगा अंतर्राष्ट्रीय लूसोफोन महोत्सव? गोवा में इसका आयोजन किया जाएगा। दोस्तों गोवा के मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत, ये देख पा रहे हैं आप। तो लूसोफोन महोत्सव का उद्घाटन 3 दिसंबर 2022 को प्रमोद सावंत के द्वारा किया गया। दोस्तों लूसोफोन की बात करें तो दुनिया के वे देश हैं जो पुर्तगाली को अपनी आधिकारिक भाषा के रूप में बोलते हैं और जहां पर पुर्तगालियों का उपनिवेश था। गोवा में पहले पुर्तगालियों का उपनिवेश था। हॉर्नबिल महोत्सव हाल ही में किस राज्य में मनाया गया? तो हॉर्नबिल महोत्सव नागालैंड राज्य में मनाया गया। एसएससी में यह प्रश्न पूछा गया था। देखिए 10 दिन तक ये महोत्सव चलता है नागालैंड में और नागा हेरिटेज विलेज किसामा में शुरू हुआ है। मुख्य अतिथि उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ उद्घाटन समारोह में उपस्थित थे। हाल ही में दिसंबर महीने के लिए यूएनएससी की अध्यक्षता किस देश ने ग्रहण की है? तो फ्रेंड्स भारत ने यूएनएससी की अध्यक्षता ग्रहण की है। दोस्तों भारत अस्थायी सदस्य है। भारत का कार्यकाल 31 दिसंबर 2022 को समाप्त होने वाला है। यूएनएससी में टोटल 15 सदस्य होते हैं, 5 परमानेंट मेंबर होते हैं, 10 अस्थायी सदस्य होते हैं। हाल ही में विक्रम गोखले जी का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो विक्रम गोखले अभिनेता थे, एक्टर थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। दोस्तों 26 नवंबर को इनका निधन हुआ है। आपने इन्हें बहुत सारे फिल्मों में देखा है, जैसे भूल भुलैया, अग्निपथ। हाल ही में हर घर गंगा जल परियोजना को किस राज्य में शुरू किया गया? तो हर घर गंगा जल परियोजना हाल ही में बिहार राज्य में शुरू हुआ है। दोस्तों बिहार के मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, इनके द्वारा इसकी घोषणा की गई है। जो सूखे क्षेत्र हैं वहां पर नल के माध्यम से गंगा जल उपलब्ध कराया जाएगा और उसको स्टोर किया जाएगा। हाल ही में उत्तराखंड के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? तो उत्तराखंड के नए ब्रांड एम्बेसडर प्रसून जोशी बनाए गए हैं। दोस्तों इन्हें पद्मश्री पुरस्कार भी मिल चुका है और ये उत्तराखंड के मूल निवासी हैं और प्रेजेंट में सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष हैं। ग्रेट बैरियर रीफ किस देश में स्थित है जिसे विश्व विरासत स्थल में शामिल करने की सिफारिश की गई है? देखिए ये गंभीर सूची में पहले से विरासत स्थल में शामिल है, ये नष्ट होने वाला है, तो एक गंभीर सूची में इसे शामिल किया जा रहा है। तो ये कहां पर है? ऑस्ट्रेलिया में है। दोस्तों यहां पर जलवायु परिवर्तन हुआ है और महासागर गर्म हो रहा है, जिसकी वजह से प्रवाल भित्ति प्रभावित हो रही है।
अगला प्रश्न है, भारत में मातृ मृत्यु दर, जिसे हम बोलते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, 2018-20 में कितनी हो गई है? तो फ्रेंड्स, भारत ने बहुत अच्छा सुधार किया है और भारत का जो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट है 97 पहुंच गया है, जो कि एक अच्छा स्कोर है। भारत ने 100 से कम लक्ष्य रखा था, अभी 97 पहुंच गया है। पहले जो एमएमआर था 130 था 2014-16 में, अब ये 18-20 में 97 हो गया है, इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला तटीय सुरक्षा सम्मेलन कहां पर हाल ही में इसका उद्घाटन किया गया? तो तटीय सुरक्षा सम्मेलन का हाल ही में सबसे पहला सम्मेलन चेन्नई में किया गया। दोस्तों, भारत के डिफेंस सेक्रेटरी का क्या नाम है? इनका नाम है गिरिधर अरमाने। इन्होंने 1 दिसंबर 2022 को चेन्नई में कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव में भारतीय तट रक्षक के द्वारा आयोजित इसका उद्घाटन किया है। मॉर्निंग कंसल्ट पॉलिटिकल इंटेलिजेंस के अनुसार दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेता कौन है? तो दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेता किसे चुना गया है? नरेंद्र मोदी जी को, भारत के प्राइम मिनिस्टर जी को। दोस्तों 77% की इन्हों, इनको रेटिंग मिली है और ये दुनिया के सबसे ज्यादा लोकप्रिय नेता में शामिल हो गए हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में एस एन पी 2022-23 में भारत की जीडीपी वृद्धि का अनुमान घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो भारत का जीडीपी इन्होंने घटाकर 7% कर दिया है। एस एन पी का मतलब होता है स्टैंडर्ड्स एंड पुअर। मोना लोआ ज्वालामुखी में लगभग 38 साल बाद विस्फोट हुआ, ये किस देश में है? तो मोना लोआ ज्वालामुखी जो है अमेरिका में है और यहां पर 38 साल बाद विस्फोट हुआ है। दुनिया का सबसे बड़ा एक्टिव ज्वालामुखी मोना लोआ है। भारत ने किस देश को 100 मिलियन डॉलर की वित्तीय सहायता प्रदान की है? तो भारत ने अभी हाल ही में मालदीव की मदद की है, 100 मिलियन डॉलर की वित्तीय सहायता प्रदान की है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मालदीव जो कंट्री है अपने टूरिज्म पर डिपेंड करता है। कोविड की वजह से गंभीर संकट से गुजर रहा था, भारत ने अपने दोस्त की मदद की है। हाल ही में सेबी ने किसे बीएसई का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया है? तो सेबी ने हाल ही में बीएसई का एमडी और सीईओ बनाया है सुंदर रमन राममूर्ति को। सुंदर रमन राममूर्ति को बनाया। देखिए राममूर्ति की बात करें तो प्रेजेंट में ये बैंक ऑफ अमेरिका के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर है।
हाल ही में सुदर्शन चक्र कोर द्वारा अभ्यास सुदर्शन प्रहार किस राज्य में आयोजित किया गया? तो उसका आयोजन किया गया राजस्थान राज्य में। भारतीय सेना के सुदर्शन चक्र कोर ने राजस्थान के रेगिस्तान में इस अभ्यास को हाल ही में आयोजित किया। संविधान दिवस 2022 कब मनाया गया? तो हाल ही में संविधान दिवस मनाया गया 26 नवंबर को, और 26 नवंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय कानूनी दिवस। राष्ट्रीय कानूनी दिवस, नेशनल लीगल डे। दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ था, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो पूरी तरीके से बन के तैयार हो गया था और 26 जनवरी 1950 को पूरी तरीके से लागू हुआ। 2015 से हम इस दिवस को मनाने का प्रारंभ कर चुके हैं 2015 से। पिछले आठ साल में भारत दुग्ध के उत्पादन में कितनी वृद्धि दर्ज किया है? दोस्तों पिछले आठ साल में भारत तिरासी मिलियन टन मिल्क प्रोडक्शन में इंक्रीमेंट कर चुका है। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा मिल्क का प्रोडक्शन भारत करता है, इसके बाद अमेरिका करता है। राज्यों में बात करेंगे तो सबसे पहला स्थान यूपी का है। सातवां वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन हाल ही में कहां पर शुरू हुआ है? तो सातवां ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट हाल ही में न्यू दिल्ली में शुरू हुआ है। कब शुरू हुआ है? 29 नवंबर से शुरू हुआ है। रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस कब मनाया गया? दोस्तों ये मनाया गया 30 नवंबर को। आप सभी को बता दूं, जब सबसे पहला फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा था तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान बहुत सारे लोग अभी जो रसायन केमिकल था उससे बहुत अफेक्टेड हुए, उनकी मौत हुई तो उनको याद किया जाता है। 2005 से हर साल ये मनाया जा रहा है। फोर्ब्स की अमीरों की सूची में सबसे पहला स्थान भारत की तरफ से किसे मिला है? तो सबसे पहले भारतीय बने हैं गौतम अडानी। मुकेश अंबानी सेकंड नंबर पे पहुंच गए हैं। हाल ही में आईडीएफसी एएमसी का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो आईडीएफसी एएमसी का नाम बदलकर बंधन म्यूचुअल फंड किया गया है। देखिए आईडीएफसी का फुल फॉर्म क्या है? Infrastructure development finance company. हाल ही में बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर सौरभ गांगुली बनाए गए हैं। इसरो के द्वारा पीएसएलवी सी फिफ्टी फोर मिशन में कितने सैटेलाइट अंतरिक्ष में भेजे गए? तो देखिए भारत ने दोबारा से रिकॉर्ड बनाया और भारत ने 9 सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेजा है। देखिए इसरो ने सतीश धवन स्पेस सेंटर से एक ओशन सेट थ्री सैटेलाइट और आठ नैनो सैटेलाइट को लॉन्च किया है। हाल ही में शिल्प गुरु और राष्ट्रीय पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया गया? तो शिल्प गुरु और राष्ट्रीय पुरस्कार जगदीप धनखड़ जी के द्वारा प्रदान किया गया। भारत के प्रेजेंट में वाइस प्रेसिडेंट है, फोर्टीन्थ नंबर के वाइस प्रेसिडेंट।
हाल ही में जगदीप धनखड़ फीफा में शामिल हुए हैं, फीफा में शामिल हुए हैं। एसएससी में पूरा सेम टू सेम क्वेश्चन पूछा जा रहा है साथियों, सेम टू सेम जो आपने अभी अभी पढ़ा है सेम वही प्रश्न पूछा जा रहा है। मैंने देखिए पूरे तो प्रश्न हमें नहीं मिले, लेकिन हमने अपने जितने सूत्र थे उनसे पता किया तो हमने देखा कि इवन स्टैटिक जीके का जो पिटारा मैंने आपको कराया वहां से भी प्रश्न डायरेक्ट आया। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि चलो अच्छा है कि सारी चीजें आपकी कवर हो रही हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय मुंबई को अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से किसने सम्मानित किया है? तो साथियों यूनेस्को ने हाल ही में सम्मानित किया है छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय जो कि मुंबई में है। पहले ये प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय के रूप में जाना जाता था। इसकी स्थापना 1922 में हुई है। हाल ही में WHO के द्वारा मंकी पॉक्स का नाम बदला गया और मंकी पॉक्स का नया नाम क्या किया गया है? तो देखिए मंकी पॉक्स का नया नाम हो गया है एम पॉक्स। मंकी पॉक्स का नाम बदलकर एम पॉक्स रखा गया है। ठीक है, मंकी पॉक्स कैसी बीमारी है? देखिए टमाटर, यहां पर देखिए आप इस प्रकार से आप देखिए यहां पर स्पॉट बन जाते हैं और ये वायरल जूनोटिक बीमारी है, जानवरों से आई है। सबसे पहले बंदरों में देखी गई थी और 1970 में मनुष्य में सबसे पहली बार देखी गई। बीएसएफ का अंठावनवा स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो बीएसएफ का अंठावनवा स्थापना दिवस मनाया गया 1 दिसंबर को। दोस्तों बीएसएफ को बोलते हैं बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। और देखिए 1965 में इसकी स्थापना हुई है। ये जम्मू पाकिस्तान से जो लगी सीमा है और भारत बांग्लादेश की सीमा है वहां पर ये लगी हुई है। मिस अर्थ वाटर 2022 का खिताब हाल ही में किसने जीता है? तो मिस अर्थ वाटर का खिताब नदीन आयूब ने जीता है। दोस्तों किस देश की है ये? फिलिस्तीन की है। विश्वनाथ वंशज देविका ने मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 में कौन सा मेडल जीता है? तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। आटापट्टी गांव को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया किस राज्य में है? तो आटापट्टी जो है तमिलनाडु राज्य में है। इसे जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया। दुनिया की पहली इंट्रानेजल कोविड 19 वैक्सीन कौन सी बन गई है? तो दोस्तों ये वैक्सीन है इनकोवैक। देखिए नेजल वैक्सीन वो वैक्सीन होती है जो नाक के माध्यम से हमारे शरीर के अंदर पहुंचाई जाती है और ये है इनकोवैक।
कार्बन कैप्चर पर अध्ययन रिपोर्ट को हाल ही में किसने जारी किया है? तो इस रिपोर्ट को हाल ही में नीति आयोग ने जारी किया है। दोस्तों, भारत ने लक्ष्य रखा है कि 2070 तक हम कार्बन न्यूट्रल हो जाएंगे, यानी कार्बन के उत्सर्जन को हम जीरो परसेंट कर देंगे, हमारा लक्ष्य है। जियांग जेमिन किस देश के पूर्व राष्ट्रपति हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो जियांग जेमिन जो हैं चीन के राष्ट्रपति हैं, अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है। दोस्तों, इन्हें ल्यूकीमिया से, ये ल्यूकीमिया से पीड़ित थे, जिसे हम ब्लड कैंसर कहते हैं। जब हमारे शरीर में डब्ल्यूबीसी की मात्रा बढ़ जाती है तो ये ल्यूकेमिया कहलाती है। दोस्तों, 1993 से लेकर 2003 तक ये चीन के प्रेसिडेंट रहे। Advertising agencies association of India के अध्यक्ष कौन चुने गए? तो प्यारे साथियों, प्रशांत कुमार जो हैं advertising agencies association of India के अध्यक्ष चुने गए हैं। यूपी के आगरा, गाजियाबाद और प्रयागराज जिले में कौन सी प्रणाली शुरू की गई? तो यहां पर हाल ही में पुलिस कमिश्नर प्रणाली की शुरुआत की गई है। वहां के सीएम है योगी आदित्यनाथ यूपी के। तो उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने हाल ही में फैसला किया है कि और हम अच्छे से सेवाओं को पहुंचा पाए, इसलिए इन्होंने कमिश्नर प्रणाली को लागू किया है। लिमिटेड ओवर क्रिकेट में एक ओवर में सात छक्का लगाने वाले दुनिया के सबसे पहले क्रिकेटर कौन बने? तो देखिए, ऋतुराज गायकवाड़। दोस्तों, विजय हजारे ट्रॉफी के दौरान इन्होंने एक ओवर में तिरालीस रन बनाए, जो कि एक विश्व रिकॉर्ड है। एक नो बॉल थी, उसमें भी छक्का मार दिया। एक ओवर में तिरालीस रन मारने वाले खिलाड़ी हैं ऋतुराज गायकवाड़। विजय हजारे ट्रॉफी में महाराष्ट्र की ओर से खेलते हुए यूपी के खिलाफ इन्होंने सात छक्के जमाए हैं ऋतुराज गायकवाड़ ने। मैरियम वेबस्टर ने वर्ष 2022 के लिए किसे वर्ड ऑफ द ईयर चुना है? तो ये है गैस लाइटिंग। दोस्तों, गैस लाइटिंग का मतलब होता है किसी को मनोवैज्ञानिक तौर पर धोखा देना। विस्तारा का एयर इंडिया में विलय किस वर्ष तक हो जाएगा? तो विस्तारा और एयर इंडिया का मर्जर होगा 2024 तक। टाटा सन्स कंपनी ने हाल ही में इसकी घोषणा की है। भारत और किस देश के बीच में आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता 29 दिसंबर से लागू हो जाएगा? तो फ्रेंड्स, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में 29 दिसंबर से आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता लागू हो गया है। इससे क्या होगा कि दोनों देशों के बीच में जो व्यापार है बढ़ेगा और जो टैक्सेस लगाए जाते हैं एक दूसरे के सामान पर, वो भी शुल्क कम कर दिए जाएंगे। पहला सिलहट सिलचर महोत्सव का आयोजन कहां पर किया गया? तो पहला सिलहट सिलचर महोत्सव का आयोजन असम राज्य में किया गया।
इसका उद्देश्य क्या है? भारत और बांग्लादेश दो देशों के बीच में जो संबंध है उसको और मजबूत करना। राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी ने चौहत्तरवां स्थापना दिवस कब मनाया? तो साथियों, एनसीसी ने अपना 27 नवंबर को चौहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया है। एनसीसी के प्रेजेंट पे महानिदेशक हैं जनरल गुरबीर पाल सिंह। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। एनीमिया उन्मूलन कार्यक्रम, इसे हम बोलते हैं एमलैन, इसको किस राज्य ने हाल ही में लॉन्च किया है? ओडिशा राज्य ने हाल ही में एनीमिया उन्मूलन कार्यक्रम स्टार्ट किया है। एनीमिया मतलब होता है खून की कमी। हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, खासकर बच्चों और माताओं को होती है। तो इस समस्या को खत्म करने के लिए ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने इस कार्यक्रम, इस अभियान को शुरू किया है। हाल ही में सेबी ने अधिग्रहण नियम की समीक्षा के लिए एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया। इसके अध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों इसके अध्यक्ष हैं एस जे वजीफादार। पुरुषों के फुटबॉल विश्व कप में पहली महिला रेफरी कौन बनी है? तो पुरुषों के फुटबॉल विश्व कप में पहली महिला रेफरी बनी है स्टेफनी फ्रपार्ट। 1 दिसंबर 2022 को कतर के अल बया स्टेडियम में जर्मनी और कोस्टा रिका के बीच में मैच हुआ, उसमें रेफरी बनी है। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया गया? तो राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया गया 2 दिसंबर को, और 2 दिसंबर को वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस भी मनाया गया। 1 दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाया गया। ठीक है, तो देखिए उन लोगों की याद पर मनाया जाता है। दोस्तों 2 और 3 दिसंबर भोपाल में बहुत बड़ा हादसा हुआ उन्नीस सौ चौरासी में, भोपाल गैस आपदा। इसमें अमेरिकी कंपनी थी यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड, और उस प्लांट से मिथाइल आइसोसाइनाइड रिलीज हुआ जो पूरे शहर में फैल गया। लगभग 15,000 लोगों की मौत हो गई और ना जाने कितने सारे लोग अभी भी इससे प्रभावित हैं। ऑस्ट्रा हिंद्र 22, ये जो सैन्य अभ्यास है भारत और किस देश के बीच में शुरू हुआ है? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ऑस्ट्रा हिंद 22 सैन्य अभ्यास शुरू हुआ। अब आपसे पूछा जा सकता है कहां पर हुआ है, तो Mahajan field firing range Rajasthan में शुरू हुआ है। कब से कब तक? 28 नवंबर से लेके 11 दिसंबर तक। भारत की सबसे बड़ी पैकेज्ड पेयजल कंपनी कौन है जिसका अधिग्रहण टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड के द्वारा किया जाएगा? तो यह है बिस्लरी।
दोस्तों, इनकी माँ कहती हैं कि हमारी बेटी ब्लॉगर है, मतलब उसे घूमना फिरना पसंद है और वो इतनी बड़ी कंपनी को संभाल नहीं सकती, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड को 6000 से 7000 करोड़ रुपए में भारत की सबसे बड़ी पैकेज पेयजल कंपनी को दे रहे हैं। केंद्र सरकार के द्वारा नई चेतना अभियान किसके लिए शुरू की गई? तो नई चेतना अभियान को महिलाओं के लिए शुरू किया गया है। भारत के केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री हैं गिरिराज सिंह। दोस्तों, इन्होंने इसकी शुरुआत की है। केंद्र सरकार ने जो लैंगिक हिंसा है उसके खिलाफ महिलाओं और लड़कियों को अवेयर करने के लिए इस अभियान को शुरू किया है। आईएफएफआई के 53 एडिशन में आईसीएफटी यूनेस्को गांधी पदक किस फिल्म ने जीता है? नरगेसी ने जीता है, जो कि ईरान की फिल्म है। दोस्तों, ये जो फिल्म है महात्मा गांधी की आइडियोलॉजी पर आधारित है। यूपी की पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन बनी है? तो यूपी की पहली महिला पुलिस कमिश्नर है लक्ष्मी सिंह। क्या नाम है इनका? लक्ष्मी सिंह। नोएडा का पुलिस कमिश्नर हाल ही में इन्हें बनाया गया है। कुंबले सुंदर राव का निधन हो गया, यह कौन थे? तो कुंबले सुंदर राव यक्षगान कलाकार थे, हाल ही में इनका निधन हुआ है। ये है कुंबले सुंदर राव, यक्षगान की थेन कुथिट्टू शैली के प्रतिपादक थे। India the mother of democracy इस पुस्तक को किसने लॉन्च किया है? तो भारत के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने इसको लॉन्च किया है। किरण रिजिजू भारत के लॉ मिनिस्टर हैं। स्मृति ईरानी भारत की महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है इनके पास। केंद्रीय शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने हाल ही में इस पुस्तक को विमोचित किया, यानी लॉन्च किया। निक्षय मित्र एम्बेसडर के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो निक्षय मित्र एम्बेसडर बनाए गई हैं दीपा मलिक। शॉटपुट प्लेयर हैं ये, पैरा पैरालंपियन शॉटपुट प्लेयर हैं। निक्षय मतलब होता है टीबी उन्मूलन। निक्षय टीबी उन्मूलन, जो हमारा जो टीबी होता है, ट्यूबरक्लोसिस होता है, तपेदिक जो होता है, ठीक है, तो उसको खत्म करने के लिए पहल स्टार्ट किया गया है। भारत ने लक्ष्य रखा कि 2025 तक हम भारत को टीबी मुक्त कर देंगे। यूपीएससी के सदस्य के रूप में हाल ही में किसे चुना गया? तो यूपीएससी के सदस्य के रूप में हाल ही में प्रीति सूदन को चुना गया है। प्रेजेंट में यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है? तो इनका नाम है मनोज सोनी। क्या नाम है इनका? इनका नाम है मनोज सोनी। क्या नाम है? मनोज सोनी, आप याद रखना।
भारत का पहला निजी लॉन्च पैड कहां पर स्थापित किया गया? तो भारत का सबसे पहला जो निजी लॉन्च पैड है ये श्रीहरिकोटा में लॉन्च किया गया। कहां पर? श्रीहरिकोटा में। श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसरो के परिसर से भारत का पहला निजी लॉन्च पैड लॉन्च किया गया। वर्ल्ड एड्स डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है 1 दिसंबर को। देखिए थीम याद रखिएगा, थीम है इक्वलाइज, ठीक है। 1988 में WHO के द्वारा इसे शुरू किया गया था। नेत्रहीनों के लिए तीसरा टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो नेत्रहीनों के लिए तीसरा टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी भारत करेगा। इसके ब्रांड एम्बेसडर युवराज सिंह है। और ताऊ देवी लाल स्टेडियम इंडोर स्टेडियम है गुरुग्राम में, इसका उद्घाटन किया जाएगा। साथियों अब आपका Weekly Current Affairs का टेस्ट होगा, बी रेडी फॉर it. चलिए शुरू करते हैं। सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? तो सीआरपीएफ के महानिदेशक हैं सुजय लाल थाउसेन। यूएनएससी में कितने सदस्य होते हैं? तो यूएनएससी में कितने सदस्य होते हैं? 15 होते हैं। 21वां फीफा विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ था? तो ये रूस में आयोजित हुआ था। कहां पर? रशिया में। 2026 का कहां पर होगा? मैक्सिको, कनाडा और अमेरिका। हाल ही में विक्रम गोखले का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो यह अभिनेता थे। ग्रेट बैरियर रीफ किस देश में है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में है। विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? 19 नवंबर को। केंद्रीय विदेश मंत्री कौन है? तो ये है एस जयशंकर। संजय मल्होत्रा वर्तमान में कौन है? तो ये राजस्व सचिव, रेवेन्यू सेक्रेटरी हैं। भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1927 में। एंथनी अल्बनीस किस देश के प्राइम मिनिस्टर हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर। आज का सवाल है, हॉर्नबिल फेस्टिवल किस राज्य में शुरू हुआ? आपको कमेंट बॉक्स पे इसका उत्तर देना है। तो कैसा लगा आप सभी को आज का Weekly Current Affairs? हम लोगों ने एकदम पूरा फुल रफ्तार में बुलेट की तरह प्रश्नों को सॉल्व किया है। इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम में भी मिल जाएगी और रेगुलर अपडेट्स के लिए आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। दोस्तों बहुत सारे बैचेस हमारे Crazy GkTrick application पर आपको देखने को मिलेंगे। Reasoning, Indian geography, polity, history, world geography. Raja Gupta crazy GK trick RGCGT code use कीजिएगा ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए इन कोर्सेस में। इसके अलावा एमपी पटवारी कोर्स भी लॉन्च कर दिया गया है, 7000 वैकेंसीज आई हैं, उसके लिए हमने स्पेशल आपके लिए प्लान किया है। साथ ही रूट एप्लीकेशन पर भी स्पेशल क्लासेस चलाई जाती हैं, मतलब इंडिविजुअल आप भी पढ़ सकते हैं। और Crazy GkTrick में बहुत सारी लाइव क्लासेस चली रही हैं, वहाँ पे आप टेस्ट भी दे सकते हो।
आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, यूट्यूब पे तो है ही। और अगर पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो don't forget to subscribe and press the like button and share button. और दोस्तों घंटी वाला बटन दबा दीजिएगा ताकि आपको हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब चलने का समय हो गया है, इजाजत दीजिए, कल फिर मिलेंगे इसी ऊर्जा इसी जोश के साथ। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद, जय भारत।